इक्स मोबाइल एंग कॉम्पीटर चेनल में आपका स्वागत है मेरे पास है वीओ वाई 17S इसमें FRP लोग है FRP हम बाइपास करेंगी विदाउट PC से पहले वाइफाई के साथ फॉन को कनेट कर देना है उसके बाद आपको मैं स्क्रीन में आ जाना है होम स्क्रीन में इमर्जनसी कॉल में जाना है और यहाँ पर डबल वन टू करके कॉल कर देना है उपर नॉट्स हाइलाइट होता है उस पर क्लिक कर देना है वापस हम ट्राइ करेंगे 112 call करेंगे और nots पर click करेंगे यहाँ पर open हो गया agree पर click करेंगे plus icon पर click करेंगे और यहाँ पर आपको type करना है www.youtube.com उसके बाद enter hit करना है right पर click करना है तो यहाँ पर link बन जाएगी link पर click करके open पर click करना है और यहाँ उसके बाद थोड़ा wait करना है chrome automatically open हो जाएगा अगर नहीं होता तो back पर click करना है आप देश सकते यहाँ पर chrome open हो गया यहाँ पर link type करना है वीडियो स्क्रीन में दिख जाएगी देखके type करके open कर लेना है नीचे आना है और setting पर click करना है system पर जाना है phone clone पर click करना है यहाँ पर new पर click करना है android पर click करना है एक और android phone चाहिए जिससे आप application ट्रांसपर कर सके जो android की जरूरत पड़ेगी इसमें easy share software आपको install करना है प्लिस्टूर्ड में इसे मिल जाएगा उसके बाद यहाँ पर scan कर लेना है सब अंटिक कर लेना है apps पर click करना है और यहाँ पर active launcher select करना है ok पर click करके start clone पर click करना है wait करें जब तक application install नहीं हो जाती open पर click कर देना है ok पर यहाँ पर आपको click करना है wait करना है जब तक load नहीं हो जाता android setup में जाना है आप देशकते यहाँ पर सब option के आगे setting icon है जिसमे setting icon नहीं है उस पर आपको click करना है start पर click करना है यहाँ पर skip कर लेना है android point वापस लेना है setting में जाना है setting में जाके आपको google में जाना है उसके बाद आपको all services पर click करना है निचे आना है all services निचे आना है setup and restore पर click करना है setup nearby device पर click करना है next पर click करना है FRP वाले phone में next ने करते रेना है without cable हम copy करेंगे next use my google account पर click करना है यहाँ पर try again करना है next पर click करना है तो आप देश सकते यहाँ पर phone connect हो गया है next पर click करना है और copy पर click करना है यहाँ पर email id यह phone में से दूसरी phone में copy हो जाएंगे password एड़ करके next कर लेना है यहाँ पर बाकी don copy कर लेना है email id copy हो गया बस इतना ही करना है उसके बार next पर click करना है greeting accounting पर wait करना है accept यहाँ पर google पर click करके next कर लेना है यहाँ पर skip कर लेना है तो आपको वीडियो में देखके phone को setup कर लेना है वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें अपने दुस्तों के साथ और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया प्रला जो, प्रॉप टो याँ प्राइक करें आपकोड़गियो आपको खार झाल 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 झाल